हाई फ्रेंड्स नमस्कार स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाल हूँ कि अगर आप कोई प्रोडक्ट फ्लिपकार्ट से ओर्डर करते हैं और आपका प्रोडक्ट डिफेक्टिव निकल जाता है आपका प्रोडक्ट खराब निकल जाता है आपको क्या करना चाहिए इसके लिए आपको दो ऑप्सन मिलता है पहला अगर आपका प्रोडक्ट डिलीवर हुए साथ दिन हुआ है यानि साथ दिन से पहले ही आपको पता चले है कि आपका प्रोडक्ट डिफेक्टिव है या ख आका कर आप Rangers करके और सकते हैं कि अगर आपका प्रोड़क्ट है यह एक policy flip card के return policy खतम होने के बाद आपको पता चला तो आपको करना क्या होगा कि आपको जाना होगा जो product आप purchase किया हैं उसका service center visit करना होगा और service center से जाकर उस product को ठीक करवाना होगा repairing करवाना होगा तो पहला option के दुआरा हम आप सभी को बताएंगे कि कैसे करना है तो इसके दिए ले चलता हूँ आपको बगल में लगाता हूँ mobile screen और दिखाता हूँ कि कैसे करना है तो guys हम आपको बगल में mobile screen लगा दते हैं तो देखिए बगल में mobile screen लग गया देखिए ये product है जो की हम flip card से मंघवा थे यह product defective निकल गया है, देख लिजे, यह product defective है, अब हम चाहते हैं कि इस product को flip card को वापस भेज़ दें, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, तो इसके लिए सबसे पहले आपको flip card application open कर लेना होगा, open करने के बाद guys, आपको चले जाना होगा, उपर में three line दीख रहा है, three line पे आपको click करके, आपको menu बार में चले जाना होगा, वहाँ पर जाने के बाद guys, यहाँ पर देखिए, my order का option दीख जाएगा, देख सकते हैं, my orders का option आपको दीख जाता है, my orders पर simply आपको click करना है, तो हम इस पे click करेंगे click करें के बाद guys यहां पर देखिए guys अगर आपका return policy बच रहा देखिए guys यह अभी return policy valid till December 5 यानि 5 December तक यह valid है पाच दिसंबर से पहले तक हम flip card से return भेज सकते हैं अगर आपका pass पार हो जाता है यानि कि जो return policy date है वो खतम हो जाता है तो आपको service center जाना होगा तो guys देखिए आपर return का option दिख रहा है return पर हम click करेंगे return पर click करके यहां पर देखिए guys यहां पर आपको 5 option दिख रहा है पहला है received wrong item यानि दूसरा product receive हुआ है दूसरा product is missing in the package, product आपका missing है package में received broken या damaged item आपका जो product है वो damaged तूटा हुआ है यहां पर देख सकते हैं चौथा option है quality of the product are not expected यानि आपका product का quality खराब है और last option है this product receive is defective यहां पर देख सकते हैं the product receive defective यहां पर दो option दोनों में से आप कोई भी select कर लिजे third option या फिर fifth option select कर सकते हैं तो चलिए यहां पर third option हम select कर लेते हैं उसके बाद देख सकते हैं guys यहां पर दो option आता है select करने का तो यहां पर आप select कर लिजे received a broken या damage item इस पर click कर लिजे और यहां पर देखिए click कर लिए यहां पर select कर लिए और यहां पर लिख दीजे this product is not working यहां पर लिख दीजे this product is not working यहां पर लिख दीजे और continue पर click कर लिजे continue पर जासे ही click करते हैं guys तो यहां पर देखिए brand brand product brand provide box package must be available यानि कि जो जो चीज आपको product के साथ मिला था वह available होना चाहिए तभी आपका product return जा पाएगा तो यहां पर देख सकते हैं इस पर tick mark करके और नीचे में continue option है continue पर click करने के बाद यहां पर दो option है या तो आप refund ले सकते हैं या तो replacement refund में कि आपका जो product हो जैसे ही flip card कोरियर के द्वारा पीक अप होगा तो वैसे ही आपका refund मिल जाएगा और replacement में है कि आपको कुछ दिन तक wait करना होगा और वहां से एक product आएगा और यह product आपको आपके यहां से ले पिक अप कर लिया जाएगा और नया प्रोडक्ट डिलिवर करवा दिया जाएगा यह रिप्लेस्मेंट है तो हम रिफांड कर लेते हैं रिफांड करने के बाद गाइस देख सकते हैं पर लिख रहा औरीजनल पेमेंट मोड रिफांड विल भी ट्रांसफर्ड टू यूर सैमिट रिक्वेस्ट पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं एप्रूब्ड हो जाता है कभी कभी होता क्या है कि यहां पर पेंडिंग दिखाता है तो आपको कुछ समय तक वेट करने के बाद आपका जो रिटर्न है वह एप्रूब्ड हो जाता है तो देख आपको Flipkart Courier के द्वारा Call आएगा और बोला जाएगा कि आपका कोई return parcel है तो यह parcel आपको जिस परकार से आपका packaging बे आए था उसी परकार से pack तो नहीं करना वैसे ही दे देना है और आपका payment refund हो जाएगा अगर आप replacement भी करवाना चाहें तो replacement भी ले सकते हैं तो मैं आसा करता हूँ कि आप सभी को ये वीडियो काफी पसंदा होगा, वीडियो पसंदा तो लाइक किजिए, चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन प्रेस कर लिजे, थेंक यू